नमस्कार, आप देख रहे हैं eye india और मैं हूं डॉक्टर पंकज सिंह गौर। और आज सभी जानते हैं कि समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पूर्व मुख्यमंत्री Akhilesh Yadav का 50वां जन्मदिन मनाया जा रहा है। अलग-अलग तरीके से समर्थक अपने महबूब नेता को तमाम तरीके के उपहार दे रहे हैं। कोई उनके दीर्घायु होने की कामना कर रहा है तो कोई उन्हें प्रधानमंत्री बनने के रूप में देखना चाहता है। आज हम आपको सीतापुर के ऐसे ही एक प्रशंसक से मिलवाने जा रहे हैं जिनकी आप लंबाई देखकर भले ही हैरान रह जाएंगे, लेकिन Akhilesh Yadav के प्रति वो कितने निष्ठावान हैं और अपने महबूब को महबूब नेता को कहां तक देखना चाहते हैं। इनका नाम है दरअसल अन-, अमन खान। ये सीतापुर के रहने वाले हैं और इनकी मात्र तीन फीट के आसपास की ऊंचाई है। उम्र 21 साल है, लेकिन Akhilesh Yadav के लिए इनके मन में क्या है, इनके दिल में क्या है, आज इसको लेकर हम आपको बताएंगे और उनसे मिलवाएंगे भी। तो चलिए हम चलते हैं ऐसे ही Akhilesh Yadav के एक प्रशंसक से मिलवाते हैं और जो सीतापुर में एक अलग पहचान रखते हैं। जब भी Akhilesh Yadav आते हैं ये जरूर उनसे मिलने पहुंचते हैं और Akhilesh Yadav भी इन्हें निराश नहीं करते हैं। अमन खान, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
सबसे पहले पंकज भैया आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने मुझे अपने स्टूडियो पर बुलाया।
अमन, ये जानना चाहेंगे कि आप जिस लिबास में हैं, समाजवादी लिबास में, समाजवादी पार्टी के आप प्रशंसक हैं, खासकर Akhilesh Yadav को अपना नेता मानते हैं। आप ये बताइए कि Akhilesh Yadav क्यों पसंद हैं आपको और कब से Akhilesh Yadav के लिए आपकी इतनी बड़ी चाहत है?
जब मैं गया पहली बार मिलने तो माननीय Akhilesh जी ने, माननीय Akhilesh Yadav जी ने मुझे बुलाया और मेरा बड़ा सम्मान किया। तभी से हमने सोच लिया था कि अब इन्हीं के साथ अपने नेता को मैंने इन, इनको ही नेता अपना मान लिया था और तभी से समाजवादी पार्टी ज्वाइन कर ली थी और समाजवादी पार्टी के लिए काम कर रहे हैं।
अनस, कब गए थे आप Akhilesh Yadav से मिलने के लिए?
मैं 2017 में पहली बार माननीय Akhilesh Yadav जी से मिला था।
2017 में।
जी।
तो 2017 में जब Akhilesh Yadav से कहां पे आपकी मुलाकात हुई?
लखनऊ में पार्टी कार्यालय जो समाजवादी पार्टी का है, वहाँ पे मुलाकात हुई थी हमारी पहली बार।
तो मुलाकात हुई, क्या बात हुई, कितनी देर आपसे मिले वो और आप आपसे क्या वार्तालाप हुई थी?
हमसे मिले और मुझसे कहा, पहले सब हालचाल पूछा, नाम पूछा, कहाँ के हो, ये सब पूछा। उन्होंने कहा कि आप मेरी पार्टी में आइए और मैंने तब से ही वो मुझे सम्मान दिया, इसीलिए हमने उनकी पार्टी में ज्वाइन कर लिया।
अमन, ये जानना चाहेंगे कि 2017 में आपकी Akhilesh Yadav से मुलाकात होती है, उसके बाद Akhilesh Yadav कई बार सीतापुर आए हैं, कुल अब तक कितनी बार Akhilesh Yadav से आपकी मुलाकात हुई?
देखिए, जब सीतापुर का दौरा होता है माननीय Akhilesh Yadav जी का, तब तब मैं उनसे मुलाकात करने जाता हूं और वो भी मुझे पूरा सम्मान देते हैं,
पूरा सम्मान देते हैं। लगभग कितनी बार मुलाकात हुई?
मेरी लगभग सोलह बार मुलाकात हो चुकी है माननीय Akhilesh Yadav जी से।
तो देखिए, 16 बार Akhilesh Yadav से मिल चुके हैं अमन खान और उनका कहना है कि वो आ, उन्हें इतना प्यार मिला कि समाजवादी पार्टी में उन्होंने आ, अब जीवन भर रहने का निर्णय कर लिया। क्या समाजवादी पार्टी में आपका क्या लक्ष्य है, आप इसको कहाँ तक देखना चाहते हैं और Akhilesh Yadav के लिए आ, क्या तमन्ना रखते हैं, चूंकि आज Akhilesh Yadav जी का जन्मदिन भी है?
देखिए, आपके चैनल से के माध्यम से पंकज भैया, मैं माननीय Akhilesh Yadav, पूर्व मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश और हमारे महबूब नेता को आपके माध्यम से जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई देता हूं और उन्हें लंबी उम्र व लंबी स्वास्थ्य अच्छा रहे उनकी कामना करता हूं ईश्वर से, अल्लाह से।
किस रूप में देखना चाहते हैं Akhilesh Yadav को आगे?
देखिए, आने वाला 2024 है और हम लोग आपसी मन मुटाव मिटा करके मैं यही सभी नेता कार्यकर्ताओं से कहना चाहता हूं कि सीतापुर की सीट जिता करके लोकसभा में और हम भविष्य में माननीय Akhilesh Yadav जी को प्रधानमंत्री देखना चाहते हैं।
तो देखिए, Akhilesh Yadav को लेकर राजधानी लखनऊ में भी पोस्टर लग गए हैं, जिसके माध्यम से उनके समर्थक, उनके कार्यकर्ता उन्हें प्रधानमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं। उसी में से एक प्रशंसक हैं सीतापुर के अमन खान, जो बिस्वा के रहने वाले हैं और ये अपने महबूब नेता को प्रधानमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं। ये इनकी दिली ख्वाहिश है और अमन अब तक 17 बार Akhilesh Yadav से मुलाकात कर चुके हैं। हम जानना चाहेंगे, जब Akhilesh Yadav की सभाएं होती हैं तो उन सभाओं में भी आप पहुंचते होंगे तो बहुत सारे लोग होते हैं, भारी भीड़ होती है, सुरक्षा होती है। क्या उस सुरक्षा घेरे में भारी भीड़ के बीच भी आपको Akhilesh Yadav पहचान लेते हैं, आपको बुलाते हैं या नहीं?
पंकज भैया, सीतापुर में जनसभा हो या आसपास के जिलों में होती है तो ज़्यादातर सीतापुर ज़िले में मैं जाता हूं तो जब वो मुझे देखते हैं तो मुझे चाहे जितनी भीड़ हो दूर से बुला लेते हैं और बड़ा जो सुरक्षा है उनकी वो भी मुझे जाने देती है।
वो भी जाने देती, यानी कहीं इशारा होता होगा नेताजी का, तभी तो आपको वहां जाने दिया जाता होगा।
जी जी जी, हमारे नेता देख लेते हैं तो दूर से ही बुला लेते हैं, अमन सीतापुर यहाँ आओ।
क्या आपको संबोधित करते हैं?
जी जी,
क्या संबोधित करते हैं आपको?
जब भी मंच पर होते हैं तो कहते हैं हमारा सबसे छोटा कार्यकर्ता, सबसे छोटा नेता अमन खान भी यहाँ मौजूद है।
तो देखिए, ये है नेता की पहचान। और नेता जब इस कार्यकर्ता को पहचानते हैं, छोटे से कार्यकर्ता को, तो जाहिर तौर पर ये भी अपना पूरा जीवन अब समाजवादी पार्टी के लिए समर्पित करना चाहते हैं। आपकी किस साल की उम्र हो चुकी है? अब जो जीवन बचेगा, क्या समाजवादी पार्टी के लिए आपका क्या लक्ष्य है? क्या समाजवादी पार्टी के लिए आपने सोचा है?
देखिए, समाजवादी पार्टी के लिए जो भी पार्टी के व्यक्तिगत काम होंगे, जो मीटिंगें होंगी वहाँ पे, और जो भी मैं पार्टी का काम हो उसका निष्ठापूर्वक काम करेंगे।
निष्ठापूर्वक काम करेंगे। अब हम बात करते हैं आपसे, बहुत सारे नेता हैं, Akhilesh Yadav की अगर तुलना करें तो Akhilesh Yadav में क्या खासियत है?
देखिए, माननीय Akhilesh Yadav जी हमारे महबूब नेता कार्यकर्ताओं का बहुत सम्मान करते हैं और मुझ जैसे छोटे से कार्यकर्ताओं का जब इतना सम्मान करते हैं तो बाकी कितने का करते हुए, ये सबसे अलग उनको बनाता है सभी नेताओं से।
कार्यकर्ताओं का सम्मान करते हैं और खासकर आप जैसे कार्यकर्ता का।
जी, बहुत ज़्यादा। जी,
आपको लगता नहीं कि आप महज तीन फीट के हैं, बहुत सारे जो नेता होते हैं उनकी लंबी लंबी हाइट होती है, आपको इसका मलाल भी होता होगा, लेकिन जब ये प्यार पाते हैं Akhilesh Yadav का तो कैसा लगता है?
मलाल होता है, लेकिन जब हमारे नेता इतना मान देते हैं, सम्मान देते हैं तो मलाल निकल जाता है।
मलाल निकल जाता है। आपकी उम्र आपने बताई इक्कीस साल हो गई है। आ, आपकी शिक्षा दीक्षा लोग जानना चाहते हैं, कहाँ तक की पढ़ाई है आपकी?
हम इंटर कर चुके हैं, अब ग्रेजुएशन करने वाले हैं।
अब आप अपने परिवार के बारे में भी बताइए कि परिवार में कौन-कौन है आपके, और क्या आ, जो और परिवार में लोग हैं उनकी भी हाइट आप जैसी ही है?
नहीं, सबकी हमारे परिवार में सबकी सामान्य हाइट है, खाली हमारी ही ऐसी है।
और कौन-कौन है परिवार में?
हमारे परिवार में माता पिता है, एक बड़ी बहन है, एक छोटी बहन है, एक जीजा है।
अच्छा, तो जिस लिबास में आप रहते हैं, शानदार जूते भी आपके शानदार, टोपी भी लगाए हैं, कलफ किए हुए आप जो है कुर्ता भी पहनते हैं, घड़ी भी आपने लगा रखी है और चश्मा भी आप लगाते हैं। आह, इसका खर्चा वर्चा कैसे चलता है? क्या आप भी व्यवसाय में हाथ बटाते हैं, कोई व्यवसाय करते हैं आप?
नहीं, हम लोग तो पंकज भैया सामान्य परिवार से, किसान परिवार से आते हैं और हमारा ये खर्चा हमारे माता पिता ही उठाते हैं।
उनका व्यवसाय?
किसान परिवार, किसान से जुड़े हैं।
आपका शौक क्या है अमन, ये बताइए जरा।
क्या शौक तो बस यही है कि इस क्रिकेट खेलना, थोड़ा और खेलों में रुचि रख, रखते हैं, बहुत ज़्यादा क्रिकेट बहुत पसंद है और घूमना अच्छा लगता है।
क्रिकेट में बॉलिंग पसंद है या बैट भी, बैटिंग भी करते हैं?
दोनों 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 पसंद जी, कर भी जी, खूब कर लेते हैं।
दोनों कर भी लेते हैं? खूब। कहाँ खेलने जाते हैं?
ये अपने विधानसभा में अपने छोटे छोटे बच्चों के साथ खेलते हैं, जब भी मौका मिलता है कभी तो जाते हैं, खेलते हैं क्रिकेट।
तो उसमें आपकी हाइट कहीं रोड़ा तो नहीं बनती है?
नहीं, हम अपने सामान्य जो हमारी हाइट है उसी के हिसाब से खेलते हैं, बड़ों के साथ नहीं खेल पाते।
अपनी ही उम्र के लोगों के साथ।
जी, अपनी उम्र के लोगों के साथ खेलते हैं।
तो देखिए, कहते हैं ना, शौक भी पूरे हो रहे हैं, पार्टी से भी जुड़ चुके हैं, अपने महबूब नेता को भी इतना सारा प्यार दे रहे हैं, तो कहीं कोई रोड़ा नहीं है। अगर इनकी हाइट नहीं बढ़ी है तो इन्हें इसका मलाल नहीं है। इनका अपना लक्ष्य है। इन्होंने भी अपने महबूब कौन नेता इनका बना, ये भी बना लिया इन्होंने। एक चीज़ अमन ये बताइए कि जब आप 21 साल के हो गए, अब बालिग आप हो गए, शादी की भी आपको लगता है, कभी आपको भी लगता है कि शादी आपकी होनी चाहिए?
देखिए, ज़िंदगी में एक हम सफ़र का साथ होना तो ज़रूरी होता है, लेकिन अभी भी, अभी कुछ करने की तमन्ना है, उसी के बाद शादी करेंगे।
इस बीच आपसे कोई किसी ने संपर्क किया, कभी शादी को लेकर चर्चा की गई आपकी?
नहीं पंकज भैया, अभी तो किसी ने संपर्क नहीं किया, ना अभी चर्चा हुई।
लेकिन आज चूंकि ये सोशल media का प्लेटफॉर्म है, इसे बहुत सारे लोग देख रहे होंगे और देखेंगे। अगर कोई संपर्क करता है और शादी करने की इच्छा जाहिर करता है आपसे, तो आप तैयार हैं?
जी, अभी तो अगर कोई संपर्क करता है, लेकिन मुझे मेरा एक लक्ष्य है, वो जो हो जाएगा तभी मैं शादी करूँगा।
लक्ष्य क्या है जरा सा बताएंगे आप?
कि कुछ बन जाए, कुछ अपने लिए सोचे तब।
किस दिशा में बनना चाहते हैं आप? नेता नगरी में आगे बढ़ना चाहते हैं या व्यवसाय में आगे बढ़ना चाहते हैं?
नेता नगरी में भी बढ़ना चाहते हैं। या जी जी।
नेता नगरी का लक्ष्य है। तो कभी कोई चर्चा किए, कभी कोई बात किए, आप तो वोट भी डालने जाते हैं।
जी जी, मैं वोट डालने जाता हूँ। अभी जो नगर निकाय चुनाव हुए उसमें भी हमने वोट दिया है।
तो जब आप डालने पहुंचे थे वहां पर वोट, तो वहां पर जो है सुरक्षाकर्मी भी तैनात होंगे, उन्होंने कुछ रोका आपको, कुछ कहा?
जी जी। जी। नहीं, सुरक्षा कर्मी जो तैनात थे, हमने अपनी आईडी दिखाई, अपना वोटर लिस्ट पर जो नाम होता है वो दिखाया, तो आराम से वोट डाल लिया, कोई दिक्कत नहीं हुई।
मत दे चुके हैं, नेता बनना चाहते हैं, तो समाजवादी पार्टी से ही चुनाव लड़ना पसंद करेंगे या किसी और दल से?
जी, मत दे चुके। जी जी। भविष्य में अगर मौका मिला तो समाजवादी पार्टी से ही चुनाव लड़ेंगे।
आखिरी इच्छा क्या है समाजवादी पार्टी में Akhilesh Yadav से आप क्या मांग करना चाहेंगे? अगर वो आपको बुलाते हैं तो उनसे क्या कहना चाहेंगे? और आज खासकर जब उनका जन्मदिन है तो कैसे कहना चाहेंगे उनके लिए?
देखिए, समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हमारे महबूब नेता उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री माननीय Akhilesh Yadav जी का आज जन्मदिन है। मैं जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ और बस यही कहना चाहता हूँ कि जो हम थोड़ा सामान्य परिवार से हैं, थोड़ा जो ज़्यादातर होता है जो पार्टी के काम से मतलब करते हैं, बाकी हमारा कोई रोजगार नहीं है, बस इसका थोड़ा वो रहता है।
सामान्य परिवार से हैं, मौका दिया अगर Akhilesh Yadav ने तो अमन भी चुनाव लड़ना चाहेगा और वो ऐसी दिली ख्वाहिश भी रख रहा है कि एक ना एक दिन समाजवादी पार्टी उन्हें लड़ाएगी भी।
जी। जी।
और सत्रह बार अब तक Akhilesh Yadav से उनकी मुलाकात हो चुकी है। Akhilesh Yadav जब भी अमन खान को देखते हैं दूर से ही कहने लगते हैं अपने सुरक्षा घेरे से कि हटो, रुको, सीतापुर अमन को बुलाओ। तो अमन को बुला लिया जाता है, इनसे बाकायदा हाथ मिलाते हैं, इनकी पीठ थपथपाई जाती है और यही जज्बा इन्हें पार्टी के अंदर कुछ करने की तमन्ना भी रखता है। तो ये तो बात हो गई लड़ने की आपकी। जब पार्टी के प्रत्याशी चुनाव मैदान में उतरते हैं तो आप उनके लिए प्रचार भी तो करने जाते होंगे,
देखिए, अब जो अभी ये नगर निकाय चुनाव में, उससे पहले विधानसभा के चुनाव में जहाँ जहाँ पार्टी ने प्रत्याशी उतारे हैं, हमारी विधानसभा है बिस्वा और बगल में विधानसभा है महमूदाबाद और कुर्सी, अन्य अन्य जगहों पर मैं विधानसभा जहाँ मुझे ज़रूरत पड़ती है मैं जाता हूँ, प्रचार करता हूँ प्रत्याशियों के लिए।
प्रचार करते हैं।
जी।
अच्छा, तमाम नेता हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, पूर्व मुख्यमंत्री मायावती जो बसपा के सुप्रीमो हैं, और मौजूदा मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, और इन्हीं में से एक नेता हैं Akhilesh Yadav.
जी।
इनकी अगर तुलना करते हैं तो इन सब नेताओं से अलग किसको पाते हैं, किसके अंदर अच्छाइयां हैं और क्या अच्छाइयां हैं?
देखिए, अच्छाइयाँ सभी में होती हैं और कुछ ये है कि कुछ हटके होता है तब आदमी को थोड़ा अलग बनाता है, लेकिन हमें Akhilesh Yadav जी की सादगी और वो बहुत पसंद है।
जी,
सर जी।
सादगी पसंद है। आ, किस प्रकार की सादगी? जब वो आ, आते हैं आ, लोगों के बीच में तो क्या आपको अच्छा लगता है? क्या
मतलब आते हैं तो जैसे सादगी आए, सबसे मिलना जुलना, सबका हाल चाल लेना, सब कहाँ से हो क्या है, और जो भी जिसकी मदद हो उसकी मदद की, ये सब देख के अच्छा लगता है।
इससे आप प्रभावित हुए?
जी, प्रभावित हुए।
तो देखिए, पिछले करीब छः साल से समाजवादी पार्टी से जुड़े अमन खान, जो अपने नेता के रूप में Akhilesh Yadav को मान चुके हैं, उनके लिए अपना आगे का जीवन भी समर्पित करना चाहते हैं। महज तीन फीट के अमन खान चुनाव लड़ने की भी तमन्ना रखते हैं और आज Akhilesh Yadav का चूंकि जन्मदिन है पचासवां, इस मौके पर उन्हें बधाई भी दे रहे हैं। सभी जानते हैं कि समाजवादी पार्टी के मुखिया पूर्व मुख्यमंत्री Akhilesh Yadav महज अड़तीस साल की उम्र में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने थे।
वो Akhilesh Yadav जो कभी छात्र राजनीति में भी चुनाव न लड़े हों और सीधे मुख्यमंत्री वो बने हों, वो भी भारत के सबसे बड़े सूबे उत्तर प्रदेश में। और उनके ऐसे प्रशंसक, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सिर्फ तीन फीट के अमन खान के अंदर जो जज्बा है, जो कर गुजरने की तमन्ना वो रखते हैं और कैसे Akhilesh Yadav के लिए आ, क्या विचार हैं उनके, ये सारी बातें आज उन्होंने eye india से प्रकट की। अमन, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू.
बहुत बहुत धन्यवाद पंकज भैया आपका।
तो कैसा लगा ये वीडियो, कमेंट के ज़रिए आप ज़रूर हमें अपना सुझाव दें ताकि हम आगे और अच्छा कर सकें।
J S Singh institute of pharmacy, Parasarai, Dhondi, Laharpur road, Sitapur. सत्र 2023-24 के लिए प्रवेश प्रारंभ। D pharm, B pharm, PG diploma in journalism and mass communication, PG diploma in computer application. खबर आपकी, नजर हमारी, देखते रहिए eye India.